नमस्कार दोस्तों, Insurance Technical पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ आपको मिलती है सिर्फ और सिर्फ Insurance की जानकारी Insurance प्रोफेशनल के द्वारा, वह भी बिल्कुल आसान भाषा में। आज की चर्चा का विषय है LIC का नया पेंशन प्लान, जिसे LIC ने 5 सितंबर 2022 को लॉन्च किया है, जिसका नाम है new pension plus और इसका टेबल नंबर है 867। यह एक बहुत ही जबरदस्त प्लान है। इस प्लान की सबसे खास बात यह है कि यह एक Unit linked pension plan है, जिसमें गारंटेड एडिशन भी है। Unit linked plan का मतलब है कि आपके चुने हुए ऑप्शन के अनुसार आपका पैसा मार्केट में इन्वेस्ट होगा और जो भी रिटर्न होगा वह आपके फंड में जुड़ जाएगा और साथ ही साथ LIC की तरफ से आपको गारंटेड एडिशन का भी लाभ मिलेगा और आपका पैसा कहां कितना लगेगा यह डिसीजन भी आपका ही होगा, आपको इसके अलग-अलग ऑप्शन मिलेंगे। तो कुल मिलाकर यह एक बहुत ही जबरदस्त प्लान है। अगली खास बात है कि सिर्फ 35 वर्ष की उम्र में भी पेंशन स्टार्ट करने का ऑप्शन है। और अगली खास बात यह है कि new pension plus में सिंगल प्रीमियम और रेगुलर प्रीमियम दोनों की सुविधा उपलब्ध है। आइए अब बात करते हैं इस पॉलिसी को कौन-कौन से लोग ले सकते हैं और उसकी आवश्यक शर्तें क्या हैं। New pension plus पॉलिसी को लेने के लिए उम्र कम से कम 25 वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम उम्र 75 वर्ष है, यानी कि जिनकी उम्र 25 वर्ष से लेकर 75 वर्ष तक है इस पॉलिसी को ले सकते हैं। इस पॉलिसी का न्यूनतम पॉलिसी टर्म 10 वर्ष का है और इसका अधिकतम पॉलिसी टर्म 42 वर्ष का है। आप 10 वर्ष से 42 वर्ष के बीच का पॉलिसी पीरियड अपनी जरूरत को पूरा करने के अनुसार ले सकते हैं। इस पॉलिसी के अंतर्गत मिनिमम वेस्टिंग एज 35 इयर्स का है और मैक्सिमम वेस्टिंग एज 85 इयर्स का है। वेस्टिंग एज का मतलब है कि किस एज से आप अपना पेंशन लेना शुरू कर सकते हैं। मतलब किसी 25 साल के व्यक्ति ने 10 साल के पॉलिसी पीरियड के साथ इस पॉलिसी को लिया तो 35 साल की एज में उसकी पॉलिसी का जो भी फंड वैल्यू बनेगा उससे वो अपना पेंशन शुरू कर सकते हैं। इस पॉलिसी का न्यूनतम निवेश सिंगल प्रीमियम के लिए 1 लाख रुपए है और रेगुलर प्रीमियम के लिए प्रीमियम पेमेंट मोड पर निर्भर करता है। यदि आप मंथली प्रीमियम भरना चाहते हैं तो कम से कम हर महीने तीन हजार रुपए का निवेश करना होगा। यदि क्वार्टरली प्रीमियम भरना चाहते हैं तो मिनिमम निवेश नौ हजार रुपए का होगा। यदि आप हाफ ईयरली प्रीमियम भरना चाहते हैं तो कम से कम हर छह महीने पर सोलह हजार रुपए का निवेश करना होगा। और यदि ईयरली प्रीमियम भरना चाहते हैं तो मिनिमम निवेश तीस हजार रुपए हर साल करना होगा। इस पॉलिसी के अंतर्गत आपको इन्वेस्टमेंट के पांच ऑप्शन मिलते हैं। पहला है पेंशन बॉन्ड फंड, दूसरा है पेंशन सिक्योर्ड फंड, तीसरा है पेंशन बैलेंस्ड फंड, चौथा है पेंशन ग्रोथ फंड और पांचवा है पेंशन डिसकंटिन्यूड फंड। इस फंड का डिटेल वीडियो मैं बहुत जल्द अपलोड करूंगा और उसमें इसको पूरी अच्छी तरह से एक्सप्लेन करूंगा। शॉर्ट में इतना जान लीजिए कि आप अपने इन्वेस्टमेंट का कितना प्रतिशत सेफ इन्वेस्टमेंट में लगाना चाहते हैं और कितना परसेंटेज रिस्की इन्वेस्टमेंट में लगाना चाहते हैं, उसी के आधार पर यह ऑप्शन है जिसका चुनाव आपको करना है और आपके पास फंड को स्विच करने के भी सुविधा उपलब्ध रहेगी। अब बात आती है इस पॉलिसी के अंतर्गत गारंटेड एडिशन कितना मिलेगा, तो इसे आप इस टेबल में देख सकते हैं। यह रेगुलर प्रीमियम का टेबल है और यह सिंगल प्रीमियम का टेबल है। दोनों ऑप्शन के अंतर्गत पहला गारंटेड एडिशन पॉलिसी के छठे वर्ष में होगा और दूसरा गारंटेड एडिशन पॉलिसी के दसवां वर्ष में होगा। उसके बाद गारंटेड एडिशन हर साल जुड़ता जाएगा। किस साल कितना प्रतिशत गारंटेड एडिशन मिलेगा यहां आप देख सकते हैं। यदि आपको फ्यूचर में पैसे की जरूरत पड़ती है तो बीमा धारक कुछ विशेष जरूरतों को पूरा करने के लिए पार्शियल विड्रॉ भी कर सकते हैं। यदि बीमा धारक को पैसे की जरूरत एजुकेशन के लिए पड़ती है, बीमारी के इलाज के लिए पड़ती है, शादी के लिए पड़ती है या आवास के लिए पड़ती है तो पॉलिसी के फंड वैल्यू से कुछ पैसे को निकाला जा सकता है और पॉलिसी पीरियड के दौरान तीन बार पैसे को निकाला जा सकता है। अब जानते हैं यह पेंशन प्लान काम कैसे करेगा। इस पॉलिसी को आप एक पॉलिसी पीरियड के साथ लेते हैं। जब पॉलिसी का पीरियड खत्म होता है तो आपकी पॉलिसी का जो फंड वैल्यू होता है आप उस पैसे से पेंशन का प्लान लेते हैं और उसके बाद पूरे जीवन आपको पेंशन मिलता है। उस टाइम पर आप कौन सा प्लान ले सकते हैं तो आप इमीडिएट एन्युटी और डेफर्ड एन्युटी दोनों प्लान में से कोई एक प्लान ले सकते हैं। इमीडिएट एन्युटी को आप इमीडिएट पेंशन भी कह सकते हैं। इस ऑप्शन के अंतर्गत पेंशन तुरंत शुरू हो जाती है। जैसा इसके नाम में है इमीडिएट मतलब तुरंत, तो यह प्लान लेने पर पेंशन तुरंत शुरू हो जाती है। डेफर्ड एन्युटी को आप डेफर्ड पेंशन भी कह सकते हैं। डेफर्ड का मतलब होता है स्थगित, यानी कि पॉलिसी तो आपने अभी ले ली लेकिन आपने डिफाइन कर दिया कि कितने साल के बाद आपका पेंशन शुरू होना चाहिए, यानी कि आपने अपने पेंशन को आगे स्थगित कर दिया। जितने साल के लिए आप अपने पेंशन प्लान को स्थगित करते हैं उतने साल के बाद पेंशन शुरू हो जाती है। यदि आप चाहें तो पूरे फंड वैल्यू से इमीडिएट पेंशन या डेफर्ड पेंशन ले सकते हैं, या चाहें तो 60% फंड वैल्यू से इमीडिएट पेंशन ले लें और 40% से डेफर्ड पेंशन ले लें। अब बात करते हैं कि इस पॉलिसी का डेथ बेनिफिट क्या है। इस पॉलिसी को लेने के बाद बीमा धारक के साथ अनहोनी होती है और वो अपने परिवार के बीच नहीं रहते तो नॉमिनी को डेथ बेनिफिट का भुगतान होगा। डेथ बेनिफिट के रूप में पॉलिसी का जो भी फंड वैल्यू होगा वो या जितने प्रीमियम का भुगतान किया गया है उसका 105 प्रतिशत दोनों में से जो भी ज्यादा होगा उसका भुगतान होगा। यदि कोई पार्शियल विड्रॉ किया गया था तो उसे घटाकर भुगतान होगा। डिटेल एग्जाम्पल के साथ इस पॉलिसी की डिटेल वीडियो मैं जल्द ही लेकर आऊंगा और इस पॉलिसी से जुड़े बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं जिसको मैं डिटेल में अलग-अलग वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। तो दोस्तों प्लीज इस वीडियो को लाइक करके मुझे प्रोत्साहित जरूर करें और सबसे महत्वपूर्ण, यदि आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और जुड़ जाएं हमारे साथ Insurance प्रोफेशनल से Insurance की जानकारी के लिए। और साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें और ऑल सेलेक्ट कर लें ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और यदि आपके पास कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में लिखें। अंत में अपना कीमती समय निकालकर इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।